दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग बीएड किए होंगे, बहुत सारे लोगों के पास D.EL.ED होगा, किन्हीं का बीएड चल रहा होगा, किन्हीं का B.EL.ED चल रहा होगा, कोई B.P.ED कर रहा होगा या कोई D.EL.ED कर रहा होगा। पर मैं आपको बता दूँ, अभी एमपी हायर एजुकेशन पोर्टल पर ऑनलाइन काउंसलिंग की जो प्रक्रिया है, रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया है, चल रही है। अगर आपने बीएड नहीं किया है, टीचर बनना चाहते हैं, सरकारी स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, प्राइवेट स्कूल में पढ़ाना चाहते हैं, तो बीएड की अनिवार्यता है। चाहे कोई भी केंद्रीय जॉब हो, मतलब टीचर की अगर कोई भी जॉब है, कहीं पर भी जॉब है, तो वहाँ पर बीएड अनिवार्य है। चाहे प्राइवेट स्कूल में ही आप क्यों ना पढ़ा रहे हों, तो बीएड D.EL.ED मतलब शिक्षा में जो भी डिप्लोमा या डिग्री है वो आपको ज़रूरी है करना। तो अभी काउंसलिंग चल रही है, तो मैं आपको पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ कि आपको बीएड करना चाहिए या B.EL.ED करना चाहिए, B.P.ED करना चाहिए या कुछ और, या D.EL.ED करें आप कि बीएड करें, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। इस वीडियो में आप बने रहिएगा। आगे बढ़ने से पहले आप लोगों के लिए एक महत्वपूर्ण जानकारी मैं आप लोगों के लिए देने जा रहा हूँ। दोस्तों, अनअकैडमी आज के समय में पूरे इंडिया का अगर हम बात करें तो सबसे बड़ा लर्निंग प्लेटफॉर्म बना हुआ है। अनअकैडमी पर मैं आपको बिल्कुल फ्री पढ़ाता हूँ। यहाँ पर आप मध्य प्रदेश के डेली करंट अफेयर्स रोज़ देख सकते हैं। आपको ये सुबह आठ बजे मिलते हैं। आज के करंट अफेयर्स भी अपडेट कर दिए गए हैं। सुबह आठ बजे से पहले ही, लगभग पंद्रह मिनट पहले ही वीडियो पब्लिश कर दिया जाता है, तो आप उसको देख सकते हैं। और दोस्तों, आप तैयारी कर रहे हैं किसी भी CTET परीक्षा की, किसी भी परीक्षा की आप तैयारी कर रहे हैं, तो आप Unacademy Plus, Unacademy Plus को आप ज्वाइन कर सकते हैं, सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं दोस्तों। और ये बहुत ही अच्छा, यहाँ पर मैं बात करूँ फ़िलहाल की स्थिति में प्लेटफॉर्म है। आपको यहाँ पर अपने हिसाब से आप लाइव क्लास ले सकते हैं। आपको जो कोर्स, जैसे अनअकैडमी के नॉर्मल जो प्लेटफॉर्म है, फ्री प्लेटफॉर्म है, वहाँ पर कोई स्ट्रक्चर्ड तरीके से कोर्स आपको नहीं मिलते हैं, लेकिन यहाँ पर आपको स्ट्रक्चर्ड कोर्स आपको मिलेंगे। इसके अतिरिक्त दोस्तों, आप यहाँ पर टॉप एजुकेटर्स हैं, उनकी मदद से पढ़ सकते हैं। और अभी हाल ही में मैं आपको बताऊँ तो जो है MPTET का जो एग्ज़ाम हुआ है, जिन लोगों ने, कुछ लोगों ने यहाँ पर अनअकैडमी से पढ़ा हुआ था, तो उनका कहना है कि बहुत ही अच्छा यहाँ पर उनका रिस्पॉन्स रहा और जो उनके नंबर आए हैं वो, वो भी बहुत ही अच्छे हैं। कहने का मतलब ये है कि Unacademy Plus जिन लोगों ने सब्सक्रिप्शन लेके पढ़ा था और टॉप एजुकेटर्स से पढ़ा था, तो आप समझ सकते हैं कि उनके नंबर किस तरीके के आए हैं।
और दोस्तों आप जानते हैं कि अनअकैडमी जो है आईएएस और जो है MPPSC की तैयारी भी आपको कराता है। तो यहाँ पर आप किसी भी फील्ड के लिए अगर आप प्लस कोर्स लेना चाहते हैं, यूपीएससी के लिए, सीडीएस के लिए, केरला पीएससी के लिए, कैट के लिए, आईआईटी जेईई के लिए, एनटीए यूजीसी नेट के लिए, रेलवे एग्जाम्स के लिए, बैंक एग्जाम्स के लिए, टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट के लिए, आरपीएससी, सीएसआई यूजीसी नेट और एसएससी एग्जाम्स के लिए, तो आप Unacademy Plus ले सकते हैं। ये बहुत ही आपके लिए दोस्तों हेल्पफुल रहेगा और डेफिनेटली आप खुद इम्प्रूव होंगे। यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि आपको यहाँ पर भीड़ नहीं मिलेगी। आप जो भी एजुकेटर से पढ़ते हैं वहाँ पर आप उनसे डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं, अपने डाउट जो है क्लियर कर सकते हैं। एक डाउट क्लियरिंग सेशन भी वहाँ पर होता है जिसके माध्यम से आप जो है अपने जो भी डाउट्स हैं उनको क्लियर कर सकते हैं। दोस्तों टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट पर अगर हम क्लिक करते हैं तो ये देखिए यहाँ पर वाईफाई स्टडी भी यहाँ पर अवेलेबल है। प्लस यहाँ पर कुछ टॉप एजुकेटर्स, जैसे कि अगर हम बात करें, ये देख सकते हैं आप टॉप एजुकेटर्स, जिसमें कि आपको वो यहाँ पर चाइल्ड डेवलपमेंट की बात करें या फिर हम एनवायरनमेंट स्टडीज़ की बात करें या टीट एग्ज़ाम के लिए स्ट्रेटजी किस तरीके से बनाएं, तो ये सारा का सारा यहाँ पर आप जो है देख सकते हैं। दोस्तों अब जैसे मैं अगर बात करूँ आपसे कि आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो आप ये आपको यहाँ पर एक महीने का, तीन महीने का, बारह महीने का और छः महीने का प्लान अवेलेबल है। तो आप यहाँ पर जैसे कि आप बारह महीने का प्लान अगर लेते हो, ये बेस्ट है आप लोगों के लिए, रिकमेंडेड यही है। तो आप सब्सक्रिप्शन अगर लेंगे तो आपको पहले यहाँ पर लॉगिन करना होगा। तो चलिए मैं आपको पहले लॉगिन करके बता देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर मैं लॉगिन कर गया हूँ। अब आप यहाँ पर सब्सक्रिप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको रेफरल कोड में हमारा कोड यहाँ पर यूज़ करना है, जो कि है Gurujiofficial. Gurujiofficial को आपको यहाँ पर डालना है और यहाँ पर आप Gurujiofficial कोड का यूज़ करेंगे, अप्लाई करेंगे तो आप यहाँ पर जो है डिस्काउंट प्राप्त करेंगे। ये देखिएगा आपको यहाँ पर डिस्काउंट मिल जाएगा। ये आपको जो कोर्स है मात्र चार हज़ार पाँच सौ रुपये में पड़ जाएगा। सिर्फ सब्सक्रिप्शन फ़ी आपकी हो जाएगी तीन हज़ार आठ सौ चौदह रुपये, प्लस सी जी एस टी और एस जी एस टी आपको लगा के यहाँ पर चार हज़ार पाँच सौ रुपये का ये पूरा कोर्स आपको पड़ेगा। तो दोस्तों ये कोर्स आपके लिए कितना हेल्पफुल हो सकता है, आप निश्चित रूप से जिन लोगों ने यहाँ पर अगर किन्हीं लोगों ने यहाँ पर लिया है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर मुझे लगता है बताएंगे कि उन्हें कितना हेल्पफुल ये कोर्स रहा है। डेफिनेटली ये हेल्पफुल रहेगा क्योंकि प्लस कोर्स है और आपकी जो तैयारी है आप बिल्कुल मतलब जितना आप जो है अगर जो है अनऑर्गेनाइज्ड तरीके से पढ़ते हैं, अगर एक ऑर्गेनाइज्ड तरीके से पढ़ते हैं तो आप लगभग आधे समय में उस एग्ज़ाम को क्लियर कर पाएंगे। तो इसलिए दोस्तों ऑर्गेनाइज्ड तरीके से पढ़िएगा और सब्सक्रिप्शन आप लेने के लिए को हमारा कोड यूज़ करिएगा तो आपको यहाँ पर डिस्काउंट डेफिनेटली मिल जाएगा। तो दोस्तों बीएड की काउंसलिंग में हिस्सा लेने के लिए आप यहाँ पर हमारी वेबसाइट की मदद से भी जा सकते हैं। इसके तो दोस्तों यहाँ पर आप विज़िट करेंगे तो ऊपर ये जो भी ऑनलाइन जो भी होती हैं सर्विसेज, जैसे कि कोई यहाँ पर फॉर्म वगैरह फिलअप हो रहा है या कोई भी यहाँ पर जानकारी निकल के सामने आई है जो आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है, तो मैं यहाँ पर आपको ऑनलाइन लगा देता हूँ, वो सूचना पटल पर सबसे पहले आपको मिल जाती है। जैसे कि बीएड का ऑनलाइन प्रवेश चल रहा है तो ये देखिए यहाँ पर आपको यहीं पर मिल जाएगा, वो आपको कहीं और जाने की आवश्यकता नहीं है। तो यहाँ पर नीचे आप जाएंगे तो ये देखिए N C T E counselling, हालांकि आपको नहीं पूरा दिखेगा बट यहाँ पर आपको इतना यहाँ पर दिखेगा। तो N C T E counselling में ये अभी फ़िलहाल की स्थिति में रजिस्ट्रेशन प्रोसेस चल रही है, देख सकते हैं आप यहाँ पर। तो ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस, तो दोस्तों ये रजिस्ट्रेशन प्रोसेस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से आप इसको इस तरीके से देख सकते हैं। ये B P Ed, B A, B P Ed, B Ed और M Ed, M P Ed और बी एड, एम एड के लिए यहाँ पर जो है आप रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। B A, B Ed, B S C B Ed, B El Ed के लिए कर सकते हैं। और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, यहाँ पर आप देख सकते हैं इधर ये जो है अप्लाई पर आप नीचे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये देखिए यहाँ पर आप रजिस्ट्रेशन पर पहुँच जाएंगे। ये आप यहाँ पर फॉर्म भर सकते हैं अलग-अलग तरीके से, जो अपना नाम वगैरह जो भी जानकारी आपको मांगी जाती है वो पूरा पूरा आप यहाँ पर फॉर्म में भर सकते हैं। 2019-20 के लिए B A, B Ed, M Ed, B P Ed, M P Ed, दो वर्षीय होता है एम पी एड, बी एवं बी एड एम एड एकीकृत है, ये इंटीग्रेटेड है, मतलब बी और बी एड और एम एड एक साथ आप करना चाहते हैं तो 3 वर्ष का रहेगा। इन कार्यक्रमों में प्रथम वर्ष में प्रवेश हेतु काउंसलिंग सत्र है ये 2019-20। तो मैं आपको बेसिकली बताना ये बताने वाला ये था कि आप क्या करें, क्या आपके लिए उपयुक्त रहेगा। दोस्तों अगर आप जो चाहते हैं आप तीनों वर्ग में जॉब करना है, यानी कि वर्ग एक यानी कि grade one, grade two, grade three, आपके पास पीजी भी है तो आपको बीएड करना चाहिए अगर आप पढ़ाने के इच्छुक हैं। और बीएड जो है दोस्तों आपकी ग्रेड थ्री में भी जो है लागू है, क्योंकि ग्रेड थ्री में अगर हम बात करें तो आपको छः महीने का ब्रिज कोर्स यहाँ पर करना होगा और आप एलिजिबल हो जाएंगे ग्रेड थ्री के लिए भी। वहीं पर अगर हम बात करें तो जो है आपका यहाँ पर अगर हम बात करें बी एल एड की, यानी कि बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन, तो आप ये भी कर सकते हैं, ये भी काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। बट एलिमेंट्री एजुकेशन के लिए ये काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल है, तो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो दोस्तों ये देख सकते हैं आप यहाँ पर four years integrated course B El Ed, ये चार वर्ष का है और बी एड की बात करें तो ये दो वर्ष का है। BA bed ये इंटीग्रेटेड कोर्स है चार वर्ष का, बारहवीं के बाद कर सकते हैं। B S C B Ed जो है दोस्तों ये भी चार वर्ष का इंटीग्रेटेड कोर्स है, साइंस का है, तो ये भी आप कर सकते हैं ट्वेल्थ के बाद। बी एड एम एड जो है दोस्तों ये इंटीग्रेटेड कोर्स है, तीन वर्षीय है। BPEd की बात करें तो टू इयर्स कोर्स है, बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन, शारीरिक शिक्षा में ये डिग्री है आपकी, स्नातक हो जाते हैं आप शारीरिक शिक्षा में। MPEd की बात करें तो मास्टर ऑफ फिजिकल एजुकेशन दो वर्ष का है। एमएड की बात करें तो ये भी दो वर्ष का कोर्स है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आप शेड्यूल देख सकते हैं 2019-20 का, यहाँ से आप लिस्ट देख सकते हैं हेल्प सेंटर्स की, रूल बुक और काउंसलिंग शेड्यूल आप देख सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर बता दूँ कि अगर आप स्पोर्ट्स टीचर बनना चाहते हैं तो आप BPEd कर सकते हैं, M M P Ed B P Ed के बाद ही आप MPEd कर पाएंगे। और अग, अगर आप ट्वेल्थ से कर रहे हैं तो मुझे मेरी आपकी सलाह रहेगी आप ये इंटीग्रेटेड कोर्स में एडमिशन लीजिएगा। अगर आर्ट्स के हैं तो BA BEd में और साइंस के हैं तो BSc bed. ये इंटीग्रेटेड कोर्स अगर आप करेंगे तो आप यहाँ पर फोर इयर्स में आपकी दो चीज़ें, ये यहाँ पर आपकी बीएड और बीएससी जो कि तीन वर्ष की होती है तो पाँच साल की बजाय आप चार साल में कंप्लीट कर लेंगे। और अगर आप बीएड और एमएड कंप्लीट कर रहे हैं तो ये तीन वर्ष में आपकी कंप्लीट हो जाएगी, तो ये आप यहाँ पर कर सकते हैं। बाकी अगर आप दो वर्षीय बीएड करना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा। अगर आप एलिमेंट्री एजुकेशन में बीएड करना चाहते हैं तो यहाँ पर B.EL.ED आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये भी आप कर सकते हैं। तो जो भी आप करना चाहते हैं उसके बारे में आपकी एलिजिबिलिटी को देखिए पहले कि आप ग्रेजुएट हैं या पोस्ट ग्रेजुएट हैं या ट्वेल्थ हैं, उसके अकॉर्डिंग चुनिए, जो बेस्ट ऑप्शन है उसको चूज़ कीजिए। चलिए फर्स्ट हम ले लेते हैं कि अगर आप ट्वेल्थ क्लास पास किए हुए हैं तो आपको क्या करना चाहिए। तो आपको अगर आप टीचर बनना चाहते हैं तो आपको BSc BEd करना चाहिए। अगर आप साइंस से हैं, आर्ट्स से हैं तो आपको BA BEd करना चाहिए। सेकंड ऑप्शन कि आप ग्रेजुएट हैं, ग्रेजुएट हैं तो आपको अगर आपकी आगे परिकल्पना है कि आपको एमएड भी करना चाहिए तो आप B Ed M Ed integrated course करिए, जिससे कि आप तीन वर्ष में दोनों को ख़त्म कर लेंगे। और अगर आप चाहते हैं कि आपको दो वर्ष बाद आप एग्ज़ाम देने जा रहे हैं या दो वर्ष के अंदर आपको बीएड करना है तो आप बी एड ओनली करिएगा, ठीक है, ये भी कर सकते हैं। और अगर आप एलिमेंट्री एजुकेशन में करना चाहते हैं, आप सोचते हैं कि बीएड बहुत ज़्यादा लोग कर रहे हैं, B.EL.ED कर लूँ मैं, बीएड ज़्यादा बेस्ट रहेगा मेरे लिए, तो आप B.EL.ED कर सकते हैं। अगर आप फिजिकल एजुकेशन, आप आप चाहते हैं कि आप आप जो है शारीरिक रूप से बच्चों को शिक्षा दें, स्पोर्ट्स टीचर बने, उनको आपको खेल की शिक्षा देने में बहुत अच्छा आनंद आता है, तो आप BPEd या MPEd कर सकते हैं। दोस्तों ये वीडियो हमारा आपको स्पेशली इसी के बारे में था। आगे अगर आपके कोई भी सवाल है तो आप बता दीजिएगा मुझे। देखिए यहाँ पर प्रक्रिया के बारे में थोड़ा सा और बता दूं मैं आपको कि आपको रजिस्ट्रेशन करने के बाद हेल्प सेंटर पर वेरीफाई कराना है और फिर चॉइस फिलिंग ज़रूर करना है। चॉइस फिलिंग के बाद ही फर्स्ट लेवल की मेरिट बनेगी, तो उस मेरिट के अकॉर्डिंग आपको जो है कॉलेज का आवंटन होगा। इस तरीके से आप पूरे का पूरा प्रोसेस कर सकते हैं। इस वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you very much. कोई भी अगर आपका सुझाव है तो नीचे कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you, नमस्कार।